तो नामस्ते दोफ्तो तो लास्ट क्लास में हम लोग इंडियन सिश्टम ऑफ निवरेशन डिसकस किये थे उसमें जो पोजीशन प्लेज इन सब के बारे में केया है नॉलेश तो थोड़ा बहुत आपको सीयार कर चुका हूं ठीक है तो आज हम लोग पढ़ाने जा रहा है उसी निवरेशन का जो दो ब्रांचेस थे इंडियन सिश्टम अफ निवरेशन एंडए तो जो इंटरनाशन सिस्टम अफ निमयराशन है वो ज्याधा तर आप विदेशों में अगर घूमने के लिए जायेंगे तो फोरेंग कंट्री दे इंद्न इंस्टम अफ नीकशान जो है ये चीज आपको इंटरनेशनल सिस्टम आफ निमेरशन ठीक है इंटरनेशनल सिस्टम आफ निमेरशन तो जो निमेरशन का जो प्रोसेस है वह चार्ड वेलू चार्ड के हिसाब से जाता है मतला place value जो number का place value होता है तो वो जो chart last time में Indian system of new variation में मैं एक chart draw किया था वो ही place value chart मुझे यहाँ पे भी draw करना पड़ेगा देखिए यह वाला देख लीजे इसे में साफ कर देता हम क्योंकि chart के लिए जगह नहीं बनी बन पाएगा थोड़ा जगह चाहिए ठीक है तो वहाँ पर मैंने period पहले once का period ठीक है once period उसके बाद thousands का period इस तरह से इसे box कर लेते हैं फिर आएगा million फिर आएगा billion उसके बाद आएगा trillion once period में आपको तीन places या फिर positions भी बोल सकते हैं तीन positions आपको देखने को मिलेगी एक होगा unit जिसका value होगा one उसके बाद आएगा tenths इसका value होगा ten उसके बाद आएगा hundreds इसका value होगा hundred ठीक है once period में जैसे Indian system of new generation में था यहां के भी वोई है once period है जो three positions को occupy करके बैठा है ठीक है यह first period second period thousands का thousands का हमारा जो Indian system of new generation था thousands place में दो digits बैठे बैठे ते लेकिन यहाँ पे thousands में तीन बैठेंगे यह thousands period के लेगा यह वाला एक है दूसरा यह वाला तो यह होगा one thousand यह होगा ten thousand यह होगा hundred thousand इस चीज़ को ध्यान से आप देखिए तो इंडियान सिस्टम अफ निमरेशन में thousands में दो-दो digits थे या फिर दो प्लेसे थे one thousand ten thousand लेकिन यहाँ पे thousand प्लेस में तीन positions रेंगे एक है one thousand दूसरा ten thousand तीसरा hundred thousand यह चीज़ एक्स्ट्रा एड हुआ है international system of निमरेशन में तो once thousand और million million में भी यहाँ पे यहाँ भी करते हैं ठीक है देखिए Indian system of निमरेशन में ten thousand के बाद one lakh ठीक है यहाँ पे one lakh को lakhs का जो period था यहाँ पे lakhs का नहीं है यहाँ पे once thousand one lakh जो है वो hundred के यह फिर hundred thousand position में आ गया यह thousands के अंदर ही इसे express किया जाएगा अभी आ गया million million मतलब hundred के one lakh one lakh का ten times more एक चीज़ मैं बता दूँगा आपको इसका जो प्रोसेस है केस है यह into ten मतलब ten times more skip करता हुआ पीछे पीछे आ रहा है सपोज one हुआ एक into ten यह हो गया just before place ठीक है यह हो गया ten times more इसका ten times more यह होगा hundred ten into ten hundred hundred into ten one thousand one thousand into ten ten thousand ten thousand into ten one lakh one lakh को आम यहाँ पर तो लाक नहीं पर सकते इंतने सम्सिस्टमों निमरेशन नहीं यह hundred thousand नहीं बोलेंगे ठीक है उसके बाद आएगा one million मतलब hundred का ten times more hundred का ten times more कितरा आगा thousand ठीक है तो one million जो है thousand thousand मतलब one कितने zeros होगे six zeros six zeros मतलब कितना ten lakhs तो यह हो गया आमारे इंडियन numbers के इसाब से यह हो जाएगा आपका one million मतलब कितना हो जाएगा ten lakhs हो जाएगा यह मैं short में यहामें लिख रहा हूँ ten lakhs इसी का ten times ten million मतलब one crore ten lakhs का ten times hundred lakhs मतलब one crore one crore का ten times कितना होगा ten crore यह मैं समझने के लिए आपको बता रहा हूँ लेकिन international system of numeration में यह चीज लिखते नहीं यह बस आपको समझने के लिए लिख ला हूँ अगर कोई बोल लेगा मुझे one million चाहिए it means हमें समझ लेना चाहिए कि उसे ten lakhs चाहिए Indian system of numeration के इसाब से ठीक है तो यह हो गया आपका one lakh अच्छे से देख लिए ठीक है one lakh ताकि आपको कुछ दिक्कट ना हो यह million, billion, trillion billion में billion में यहाँ पे दो-दो places आएंगे यह फिर positions देखिए तो ten crore ठीक है hundred million यहाँ पे फिर आएगा one billion one billion यहाँ पे आएगा ten billion यहाँ पे आएगा one trillion यहाँ पे आएगा ten trillion इसे हमारे हिसाब से लखेंगे ten crore का ten ten small कितना आएगा hundred crore hundred crore crore में लिख रहा हूं मैं hundred crore अरब में नहीं लिख रहा हूं कुछ बैचों को दिक्कत होगा अरब समझ में नहीं आएगा ज्यादा तर लाच और crore तो कि हम calculation करते हैं अरब भी है उसके उपर भी बहुत सारे चीज़े हैं लेकिन हम ज्यादा तर इसी को इस्तिमाल करते हैं तो ten crore का ten times ten ten जा hundred crore hundred का ten times कितरा होगा one thousand crore one thousand crore का ten times कितरा होगा कितरा होगा ten thousand crore ten thousand crore का ten times hundred thousand crore इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान में रखिए ठीक है तो अभी मैं समझा रहा हूँ एक चीज़ यह जो एक एक प्ले से into ten बढ़ते हुए आ रहे हैं one का into ten किये तो यह हो गया ten फिर into ten किये फिर यह मिल जाएगा हमें इसके साथ into ten किये फिर यह वाला value मिल जाएगा इसके साथ फिर into ten कि तो यह वाला value मिल जाएगा इसी हिसाब से यह जो places बढ़ते हुए जाते हैं ठीके unit one into ten ten into ten कितना हुआ हुआ? hundred into ten कितना हुआ? hundred one thousand into ten ten thousand into ten hundred thousand into ten फिर आएगा उसी हिसाब से one lakh यह वाला आएगा one lakh into ten ten lakhs into ten one crore into ten ten crore इसी हिसाब से इसी सिक्वेंस की हिसाब से ten times more यह जैसे ascending order में बढ़ता हुआ जा रहा है ठीके इस चीज को ध्यान से अपने दिमाग में पुरा imprinted कर लीजिए यही है हमारा international system of neemerson Indian system of neemerson में हम क्या करते थे इसे मैं साब कर रहा हूँ यहां तक Indian system of neemerson में जब हम किसी भी नंबर को period के हिसाब से लिखते थे जैसे two, three, five, six, one, eight तो इसे हम period के हिसाब से ही divide किये हैं उसी हिसाब से हम उसे express करते हैं first three digits one, two, three यह कमा में बोलाता याद किजिए इसे हम thousand बोलते थे ठीके उसके बाद every two digits के बाद thousand के बाद क्या आएगा लाक याद है ना यह first कमा है thousand second कमा है लाक ठीके हम क्या पढ़ता थे इसे two, lax thirty five, thousand six hundred, eighteen हर एक कमा को कैसे हम प्रोनाउंस करते हैं digit उसके बाद कमा को प्रोनाउंस करेंगे ठीके two, lax thirty five, thousand six hundred, eighteen समझ में आगिया? ठीके, मैं इसे अभी साफ करता हूँ तो लेकिन इसी चीज को अगर हम international system of numeration के हिसाब से लिखेंगे suppose यह वाला एक नंबर है इसे international system of numeration के हिसाब से हम लोग अभी x-dates करेंगे हम लोग यहां पे thousands, lakhs, crores, अरब यह सब नहीं बोलेंगे ठीके, हम अभी period के हिसाब से पहले कमा देंगे, ठीके तो कहाँ पे कमा देंगे वहाँ पे one place में three positions थे thousand में दो, посто once place three positions occupy करके बैटा है thousand place यह भी three positions occupy करके बैठा है million place यह भी three positions occupy करके बैटा है, लेकिन billiongle and trillion तो इस चीज़ को दिमाग में रखिए अगर इंटरनेशनल सिस्टम के हिसाब से हम लोग कमा देंगे तो राइटन साइट से पहले वांस फिर कमा फिर ताउजेंज त्री प्लेसे फिर कमा उसके बाद तो मिलियन सपोज यहां पर है मिलियन त्री प्लेसे फिर कमा उसके बाद दो दो सफोज 21 उसके बाद कमा सफोज 16 16 के पहले तो कमा देंगे यहां पर जगर भी नहीं तो बस तो यह हम पढ़ेंगे कैसे यह वाला कमा इसे हम थाउजेंड बोलते थे इंडियन सिस्टम जबनेशं के इस आप से फास्ट कमा क्या होगा तांजेंड का यह थाउजेंड थाॉजेंड कहा थाॉजेंड condition क्या होगा शकन्ड कमा क्या होगा हुआ मिलियन के बाद आएगा open right hand side से फिर ऊभाद थाॉजेंड यहां पर है ना है, once गया, thousand, once, sorry, यह थोड़ा साफ कर करता हूँ, यह तीन, तीन, तीन हाँ, once गया, यह वाला thousand, फिर आएगा, thousand, फिर आएगा, million, million, million के बाद आएगा, यह वाला, billion, उसके बाद यह वाला आएगा, trillion, तो देख लेते हैं पहले, यह हो गया, thousand, thousand, उसके बाद आएगा, million, उसके बाद, billion and trillion, ठीके, सपोज यह वाला एक नमबर है, इसे हम पढ़ेंगे, international system of numeration के इसाब से, यह कितना digit वाला नमबर है, one, two, three, four, five, six, यहां से दखते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, तो यहां के प्लेस काम करते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, ठीके, यहां तर, तो, one, six, one, six, two, one, one, three, two, two, three, seven, six, five, two, हर एक पोजिशन में मैं इसे बिठा दिया, अभी देखिए, इसे पढ़ेंगे कैसे, कैसे पढ़ेंगे, जैसे इंडियान सिष्टाम और निवरेसल में बताया था, कमा को हम लोग प्रोनाउंस करेंगे, ठीके, तो, सिक्स्टिन कमा, सिक्स्टिन के बाद कमा है, तो, पहले से मैं बोल चुका हूँ, पहले, राइट हैं साइट से, फार्स, थ्री डिजिट के बाद, थाउजन, उसके बाद, थ्री डिजिट, बिलियन, ठीक है, यह बिलियन, उसके बाद, टू डिजिट, फिर ट्रिलियन, यह पर लिखेंगे 16 trillion 21 billion 132 million 237,652 इस तरह से पढ़ेंगे वहाँ पर हम लोग 1000 में 200 को हम लोग लाग प्लेस में यह वाला रख दियते लेकिन इंटरनेशन सिस्टम अफ निमरेशन में यह तीन तीन प्लेशेश यह तीन-प्लेशेश एक एक प्रियोड को उक्युपाईँ करेंगे जैसे यह 100,000,000,000 बिलियन प्लेशेथा लेकिन बिलियन तिरिलियन यह दो-दो प्लेशेश को उक्युपाई़ किये हैं फ्लेसेज को उक्युपाई कें, 16, 21, 16, trillion, 21, billion, बाकी जो 3 digits, trillion गया, billion गया, billion भी गया, ठीके, 16, trillion, 21, billion, क्योंकि कमा तो यहां पर देना पड़ेगा नहां हमें, ठीके, 21, billion, फिर 132, 132, 16 गया, 21 गया, 16 के बाद कमा, 21 के बाद कमा, 16, trillion, 21, billion, 132, 132, क्या होगा, million, ठीके, 132 के बाद, 237, क्या होगा, 1000, यह वाला 1000 है न, ठीके, 652, इस तरह से हम इसे express करेंगे, मेरे ख्याल से, आपको समझ में आगया होगा, Indian system of new version, और international system of new version, Indian system of new version में, first three periods होते हैं, three periods, ठीके, तो पहले, right hand side से three digits, यह once period, ठीके, होते हैं, first three places, once उसके बाद, हर दो-दो digit के बाद, हम लोग कमा देते थे, ठीके, दो-दो digit के बाद, पहला वाला हम लोग 1000 पढ़ते थे, क्योंकि, फास्ट कमा के left hand side में जो दो-दीजित बेर, बेरते थे, यह जो, दो-दीजित, यह 1000 में बेरते थे, इसलिए 37,000 बोलते थे, लेकिन यहाँ पर श्रीफ 37, यह अगर इंडियान से, इसे साफ कर देता हो, में अच्चे से समझ में आ जाएगा, भी देखिए, यह वाला अगर हम इंडियान सिस्टम आफ निमरशन के हिसाब से पढ़ते हैं, सपोज, यह बहुत लंबा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक हम लोग लेग रहे हैं, 237652, 237652, ठीक है, 237652, 132, यह भी लेते हैं, सपो इसी को नीचे लिखते हैं, 132, 237652, सपोज, यह वाला इंडियान सिस्टम आफ निमरशन के हिसाब से, यह वाला इंटरनेशनल सिस्टम आफ निमरशन के हिसाब से हम किस तरह से एक्सरेस करेंगे, अगर इंडियान सिस्टम आफ निमरशन के हिसाब से हम लोग इसे कमा दे से पढ़ते हैं 13 crores 22 lakhs 37,652 13 crore 22 lakhs ठीक है 37,652 तो इस तरह से हम कमा देके 13 के बाद 22 के बाद 37 के बाद दो दो डिजिट दो दो डिजिट ठीक है last में three digits पहले three फिर two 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 ठीक है लेकिन international system of निम्रेशन में पहला कमा ये तो थाउजन बोलेंगे दूसरा कमा थाउजन से पहले क्या आता था थाउजन ठीक है थाउजन से पहले क्या आता था मिलियन ठीक है तो थाउजन गया ये हो गया मिलियन तो ये वाला हम क्या पढ़ेंगे 132 मिलियन 237 थाउजन 652 मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा अभी इसी इसाब से मिलियन गया अकर बिलियन आएगा इसके पहले अगर दो डिजिट अगर 6 7 या फिर 2 त्री डिजि ये तो 3 त्री डिजित से पहले ये आ जाएगा बिलियन लेकिन 2 डिजित बिलियन के लिए बैठा है बैठे हैं यहां पर 67 बिलियन अगर तीसरा वाल आ अगया तो यहां पर फिर Trillion लिखना पढ़िगा दो डिजित के बाद T लिखना पढ़िगा यह हो जागा 2 Trillions 67,132,237,650 मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा ठीक है तो यही चप्टर था निमरसन का इंडियन सिस्टम अफ निमरसन इंटरनेशनल सिस्टम अफ निमरसन ज्यादा डिफिकल्ड चप्टर नहीं है बस पिरियोड्स को याद रखिये प्लेसर सेंड पोजिशन्स को याद रखिये तो यह सब वेलिव जो है वहाँ पर जो वान मिलियन कोई बोलेगा वान मिलियन मतलब तेन लाग तेन मिलियन, वान क्रोर, हंडर्ड मिलियन, तेन क्रोर इसी हिसाब से बाकिस सब तर से में फेस बेलू, पोजिशन बेलू, सपोज इसका सपोज मैं एक नंबर ले रहा हूँ, ठीक है? इंटरनेशनल सिस्टम के हिसाब से, ठीक है? तो यह वाला 3, सपोज 3, 3 का सपोज कोई मुझे बोला है फाइन दो प्लेस बेलू अप दिजिट 3 इस 3 का प्लेस बेलू निकालना है, कैसे है? मैं पहले भी बोलाता, फेस बेलू, मल्टिप्लाइट बाइ, पोजिशन बेलू इस इक्वाल तो प्लेस बेलू ठीक है? तो फेस बेलू, पोजिशन बेलू, इसका फेस बेलू, दनमर इटसेल्फ वही अकला उसी का face value है ठीक है face value into यह किस position में बेटा है यह 10 million position में बेटा है ठीक है 10 million position में बेटा है तो 10 million के साथ इसे multiply इसका position हो गया 10 million मतलब 1 crore हम international system of deviation के इसाब से बोलेंगे तो यह हो जाएगा 3 into 10 30 million तो इसका place value होगा 30 million क्योंकि यह 10 million position में बेटा है यह 3 face value है 10 million position है यह position 10 million में बेटा है इसलिए इसका value 30 million है ठीक है मैं इसे साब कर देता हूँ अभी आज का class बस इतना ही इसके बाद देखते हैं math या फिर English बेच्चे क्या बोलते हूँ उसी इसाब से मुझे upload करना पड़ेगा ठीक है तो मेरे ख्याल से इंटर्न सिस्टम अफ निवेरसन इंटर्न सिस्टम अफ निवेरसन ठीक है नंबर के बारे में थोड़ा knowledge आपके अंदर मेरे ख्याल से आ गया होगा ठीक है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो like, share करना बिलकुल मत भुलिए ठीक, thank you